जय श्री राम। दोस्तों, क्या आप जानते हैं कि वास्तुशास्त्र का प्राचीन सिद्धांत क्या है? अगर हाँ, तो कृपया कमेंट बॉक्स में हमें ज़रूर बताएं कि आप वास्तुशास्त्र के प्राचीन सिद्धांत के बारे में क्या जानते हैं। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं ललित शर्मा, आपका आपके यूट्यूब चैनल पर बहुत बहुत स्वागत करता हूं। तो जैसे कि अभी हमने बताया कि आज हम वास्तुशास्त्र के प्राचीन सिद्धांत पर चर्चा करने जा रहे हैं। तो वास्तुशास्त्र के प्राचीन सिद्धांत के बारे में जानने के लिए हमारे साथ बने रहिए वीडियो में अंत तक। शुरू करते हैं। वास्तुशास्त्र जो है भारत के भवन निर्माण का प्राचीन सिद्धांत माना गया है। वास्तुशास्त्र के अतिरिक्त कोई अन्य ज्ञान यह निश्चित नहीं कर सकता कि भवन निर्माण जो हुआ है वो सही है अथवा गलत। वैदिक एवं पौराणिक काल रामकृष्ण युग के ग्रंथ इस विषय में पूरा उल्लेख करते हैं। इसका सिद्धांत तो पंच तत्व पर आधारित है और जो पंच तत्व है वो हमारा शरीर निर्मित है। हमारा आवास भी पंच तत्व से ही बनता है। अंड, पिंड एवं ब्रह्मांड में जो पांच तत्व हैं वही आवास प्राणियों के सूक्ष्म एवं स्थूल शरीर में भी मौजूद हैं। पंच तत्व का जो विस्तार ब्रह्मांड में है वही पृथ्वी पर भी है। वास्तु का सिद्धांत आदि है, इसमें कोई संदेह नहीं है। वास्तुशास्त्र के अनुसार जो निर्माण कार्य हुए हैं वे आज भी अपनी जगह स्थिर और सुंदर हैं। मिस्र में विद्वानों का वास्तु ज्ञान कितना उन्नत रहा होगा कि विश्व के सबसे ऊंचे पिरामिड आज भी सुरक्षित हैं। पिरामिड का निर्माण हुए हजारों वर्ष हो गए हैं।
मिस्र की सभ्यता का विकास तो नाम मात्र था, पर वहाँ के लोगों को पृथ्वी के ध्रुवों की चुंबकीय शक्ति का बहुत ज्ञान था और इसी सिद्धांत पर बने पिरामिड आज सबसे पुराने निर्माण में आते हैं। मिस्र में मृत शरीरों को हजारों वर्षों तक सुरक्षित रखने का इतना अधिक ज्ञान था कि हम आज भी उन पिरामिडों में ममी के रूप में रखे हुए शवों को देख सकते हैं। भारत के उड़ीसा प्रदेश में स्थित कोणार्क के सूर्य मंदिर के बगल में बहने वाले समुद्र से होकर दिन के उजालों में मंदिर के करीब से गुजरने वाला जलपोत मंदिर के पाषाणों को चुंबकीय शक्ति से आकर्षित होकर पास चला आता था और सूर्य के अस्त होने के बाद ही आगे की यात्रा करता था। इसके कारण आज भी यह विश्व की सबसे भव्य एवं संपदाशाली मंदिर माना जाता है। इस मंदिर में स्थित श्री यंत्र भी इसकी धन्य संपदा का मुख्य कारण माना जाता है। तो दोस्तों, ये था वास्तुशास्त्र का प्राचीन सिद्धांत। अगर आपको हमारी आज की वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें और साथ ही साथ शेयर करें ताकि आपके सभी मित्रों, भाइयों को भी इसके बारे में पता चल सके। और साथ ही साथ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और साथ में बने बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें ताकि हमारी आने वाली हर वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके और आप वास्तु के बारे में और अधिक से अधिक ज्ञान प्राप्त कर सकें। जय श्री राम।